Everyone welcome to my channel. तो आज के टैरो रीडिंग का टॉपिक है messages from your future spouse. तो जितने भी लोग सिंगल हैं और वो जो है शादी में आना चाहते हैं या रिलेशनशिप में आना चाहते हैं, तो आपकी जो फ्यूचर स्पाउस है उनकी स्पिरिट जो है या जिस भी तरीके से वो कहीं ना कहीं एग्जिस्ट करते हैं और आप अभी तक उनसे नहीं मिले हो, तो वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। तो ये जो है एक टाइमलेस कलेक्टिव रीडिंग है। कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से रेजोनेट करेगी, कुछ चीज़ें नहीं भी रेजोनेट करेगी, आप उसे एज इट इज़ छोड़ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो आप उस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर ऑल पर प्रेस करें, जिससे आपको सही समय पर नोटिफिकेशंस मिल पाएँ और आप कंटेंट को एंजॉय कर पाएँ। आ रहा है एट ऑफ वॉन्ड्स। तो जितने भी लोग सिंगल हैं, सिंगल स्पेशल है ये रीडिंग भी, कि वो जो है आपकी लाइफ में जल्द ही आना चाहते हैं और लाइफ में जो ईश्वर ने जो टाइमिंग आपकी सेट करी है, एक डिवाइन टाइमिंग है, तो वो बहुत जल्द ही आएगी। नेक्स्ट आ रहा है six of wands, Aries Leo Sagittarius की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए नाइट ऑफ कप्स, अरे वाह। और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो की एनर्जी। नेक्स्ट आ रहा है जस्टिस, लीब्रा एनर्जी है। और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए फोर ऑफ वॉन्ड्स। देखो आपके सामने ही आया है। बहुत सारे लोग जो सिंगल हैं और किसी रिलेशनशिप में हैं ऑलरेडी, तो आप जो है अपने हस्बैंड से या वाइफ से मिल चुके हो, तो उन्हीं से जो है आपकी शादी होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। चांसेस मैं हमेशा इसलिए कहती हूँ क्योंकि आप एक एक्शन लोगे, दूसरा भी एक एक्शन लेगा, तब जो है वो शादी संपन्न होगी। तो कुछ यहाँ पे ये चीज़ है। अगर जो है आप टोटली सिंगल हो और आपको ऐसा लगता है कि आपके रिलेशनशिप में जो है कभी भी कुछ नहीं रहा और हमेशा जो है आपको किसी ने धोखा दिया है या फिर जो है आपका मतलब एक तरीके से गलत तरीके की भावना रखी है आपके लिए और उसने कभी आपका साथ नहीं दिया, तो यहाँ पे आपको जस्टिस मिल रहा है। जो आपका कर्मा है, जो गुड कर्मा है और उस इंसान के लिए जो बैड कर्मा है वो उसको मिलेगा, लेकिन आपका गुड कर्मा जो है वो आपको एक अच्छे इंसान से मिला रहा है। जो यहाँ पे सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है कि आप अपनी लाइफ में प्रोग्रेस कर रहे हो धीरे धीरे। और नेक्स्ट are knight of cups है, कोई जो है वो आपको प्रपोज करेगा या फिर जो है चाहे वो अरेंज मैरिज के थ्रू ही जो है कोई ना कोई प्रपोजल आए, लेकिन आएगा ज़रूर और आप जो है यहाँ पे शादी कर पाओगे। और आपको जो है अगर आप मैरिजेबल एज पर हो तो आपको ऑलमोस्ट जो है वो छः महीने से लेकर जो नेक्स्ट साल के चौथा महीना है, मतलब अप्रैल तक जो है, मतलब आने वाले अभी अगर आप ये दिसंबर में देख रहे हो तो तो छः महीने वो और चार महीने और आगे, मतलब नेक्स्ट गर्मी तक जो है वो आपका काम जो है वो यहाँ पर बन ही जाएगा ज़्यादातर केसेस में। कुछ और देख लेते हैं कि वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। तो नेक्स्ट आ रहा है king of cups, Cancer Pisces Scorpio की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है queen of pentacles, okay Taurus Virgo Capricorn, अभी बताती हूँ मैं आपको। नेक्स्ट आ रहा है किंग ऑफ वॉन्ड्स, बहुत अच्छे कार्ड्स आए हैं। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए क्वीन ऑफ कप्स, देख लो आपके सामने ही है, किंग क्वीन किंग क्वीन आ रहे हैं और लास्ट में आ रहा है टेम्परेंस, ठीक है। तो यहाँ पे ये एनर्जी है इस पर्सन की या आपकी, और लास्ट में आ रहा है द स्टार का कार्ड भी आया, एक्वेरियस एनर्जी है। तो यहाँ पे ये एनर्जी है कि ये पर्सन जो है, अगर आप एक मैस्कुलिन फेमिनिन एनर्जी में विश्वास करते हो कि अगर जो है आप एक फीमेल हैं और आप एक फेमिनिन एनर्जी से बिलोंग करती हैं, तो सामने वाले पर्सन के तरफ से अगर आपको इमोशनल सपोर्ट चाहिए तो इमोशनल सपोर्ट मिल रहा है। अगर जो है आप प्रोटेक्शन चाहती हैं तो थोड़ा सा ओवर प्रोटेक्टिवनेस आपको मिल रही है। अगर जो है आप ये चाहती हैं कि आपका जो वेल्थ हो या वो चीज़ें हो जिसकी टेक केयर वो कर सके या आप कर सको, या स्टेबिलिटी हो, सिक्योरिटी हो, ये नहीं कि लाइफ में बेफालतू का ड्रामा चल रहा है या लोगों के घरों में कलेश ही हो रहा है, तो ऐसा यहाँ पे नहीं हो रहा है, क्योंकि आप बहुत लंबे समय से इस चीज़ को मैनिफेस्ट कर रहे हो या इस तरीके के इंसान को मैनिफेस्ट कर रहे हो और आपकी मैनिफेस्टेशन जो है वो यहाँ पे पूरी हो रही है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे क्वीन ऑफ कप्स भी है, टेम्परेंस भी है। मुझे यहाँ पे ये लग रहा है जो फेमिनिन एनर्जी है वो ऐसी है कि अंदर से बहुत ज़्यादा इमोशनल है और ऊपर से मतलब दिखाने के लिए बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल है, और उन दोनों का बहुत अच्छी तरीके से आप बैलेंस कर पाते हो। टेम्परेंस भी यही चीज़ कह रहा है कि बैलेंस यहाँ पे है, पेशेंस थोड़ा सा आपको समय लगेगा, जो मैंने आपको टाइमिंग पहले बताई थी, और आपकी जो विश है या जो आपकी मैनिफेस्टेशन है वो पूरी हो रही है और आपको जो है वो दुखी होने की या परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बहुत तेज़ी से जो है आपके FUTURE SPOUSE आपके पास आ रहे हैं। अब वो ये कहना चाहते हैं आपसे कि वो जो है जानते हैं कि आप जो है उन्हें मैनिफेस्ट करना चाहते हो, वो भी आपके पास आना चाहते हैं, लेकिन जो भी परिस्थितियाँ आप दोनों की इस धरती पर चल रही हैं उससे जो है वो धीरे धीरे ओवरकम कर रहे हैं। वो आपको एक अच्छी लाइफ देना चाहते हैं, आपका साथ निभाना चाहते हैं, आपको इमोशनल सपोर्ट देना चाहते हैं। ऐसा नहीं करना चाहते हैं कि वो जो है सिर्फ और सिर्फ आ, मतलब थोड़े समय के लिए जो है जो हनीमून फेज़ होता है उसके लिए जो है प्रेम भाव उनके मन में आए, ऐसा वो नहीं चाहते हैं। वो जो है एक बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और पीसफुल तरीके की लाइफ चाहते हैं जिसमें खुशियाँ भी हो, जिसमें जो है वो पैसा भी हो, हेल्थ भी हो और इमोशनल सपोर्ट भी हो, और वो आपके साथ हमेशा रहेंगे। तो यही जो है उनके MESSAGES हैं, वही वो आपसे कहना चाहते हैं। चलिए देख लेते हैं, कुछ MESSAGES देख लेते हैं, लव MESSAGES। तो पहला आ रहा है आपके लिए, make time for what makes you happy. तो आपको जो है सेल्फ लव पे या अपने आप को जो है जो हैप्पीनेस क्रिएट आप करना चाहते हो उस चीज़ पे जो है फोकस करना है, आप खुश रहो। नेक्स्ट आ रहा है हनीमून। तो हनीमून में जो है वो आप सोच रहे हो या वो सोच रहे हो, एक एनर्जी पुल है आप दोनों की तरफ। नेक्स्ट आ रहा है infatuation is blind, love is all seeing and accepting. तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए बैलेंस ऑफ लाइफ देख लो, बैलेंस ऑफ लाइफ आया, mental health, emotional health, physical health, work, family, social life, fun, leisure. तो सब चीज़ों का बैलेंस चाहिए, इसीलिए जो है वो कुछ समय लग रहा है। वो जल्दबाजी में जो है वो शादी नहीं करना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है love the way you are, acceptance, तो एक्सेप्टेंस यहाँ पे आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है बी सपोर्टिव, एक दूसरे को सपोर्ट देना है और इस तरीके से जो है आप दोनों आगे बढ़ना चाहते हो। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए happiness is anyone and anything at all that love by you. तो यहाँ पे ये चीज़ है कि हैप्पीनेस जो है वो यहाँ पे एग्जिस्ट करती है। नेक्स्ट आ रहा है यू आर वेरी स्पेशल, और नेक्स्ट आ रहा है give your relationship time and love. और एक और देख लेते हैं, love is our true destiny, we don't find the meaning of life by ourselves alone, we find it with one another. तो वो जो है आपकी डेस्टिनी में है और आप भी उनकी डेस्टिनी में हो, तो आप दोनों ही मिल जाओगे जैसे ही मिलना है। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। यहाँ पर जो है आपको एक कटर सा जो है वो है, यहाँ पे प्रिंसेस का क्राउन आया और एक यहाँ पे स्नेक भी आया। तो जो पास्ट में आपके साथ हो चुका है, जो भी कारण रहा हो, सबकी जो है अलग-अलग परिस्थितियाँ होती है, तो उस चीज़ को आप पीछे छोड़ रहे हो और उसको कट ऑफ कर रहे हो और यहाँ पे हील हो रहे हो और आपको जो है एक अच्छा ट्रीटमेंट जो आप डिजर्व करते हो वो आपको यहाँ पे मिलेगा। चलिए देखते हैं कुछ लव सॉन्ग भी देख लेते हैं। तो पहला आ रहा है मस्त मगन टू स्टेट्स का, तो हो सकता है आपकी इंटर स्टेट जो है वो आ, शादी हो या कुछ इस तरीके की सिचुएशन हो सकती है। नेक्स्ट आ रहा तू मेरी दोस्त है, युवराज मूवी का है, देख लेना। और नेक्स्ट आ रहा है बेदर्दी से प्यार का। तो कुछ इस तरीके के गाने जो है आपको डेडिकेट करना चाहेंगे, इसी तरीके की फीलिंग्स जो है उनके मन में रहेंगी। तो ये थी आपकी रीडिंग, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.